नई दिल्ली, देश में कोरोना संकट के बीच इस साल नीट और संयुक्त प्रवेश परीक्षा JEE हो रही है। JEE परीक्षा 1 सितंबर से 6 सितंबर 2020 के बीच होनी है। वहीं एनईईटी की परीक्षा 13 सितंबर 2020 को आयोजित होगी। कोरोना महामारी फैली होने और परिवहन व्यवस्थाओं पर कई तरह की पाबंदियां होने के चलते देश भर से छात्र संगठन और विपक्षी दल परीक्षा को फिलहाल टाल देने की अपील कर रहे हैं। वहीं परीक्षा आयोजित कराने वाली नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने कहा है कि वह पूरी सुरक्षा और एहतियात के साथ परीक्षा करवाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। एनटीए ने यह भी कहा कि इन अलग अलग तरह की परिस्थितियों में परीक्षा को लेकर उसने ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया है। तेरह करोड़ अतिरिक्त खर्च होंगे। एनटीए ने कोरोना संकट के बीच JEE परीक्षा कराने को लेकर जो ब्लूप्रिंट तैयार किया है, उसके अनुसार परीक्षा आयोजित कराने के लिए दस लाख दस लाख मास्क और दस्ताने की आवश्यकता होगी। तेरह सौ इंफ्रारेड थर्मामीटर गन और छियासठ सौ लीटर हैंड सैनिटाइजर की ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा देश भर में परीक्षा सेंटरों पर तैंतीस सौ स्प्रे बॉटल होनी चाहिए और तैंतीस सौ अतिरिक्त सफाई कर्मचारियों की तैनाती भी करनी होगी। अनुमान है कि इन सब व्यवस्थाओं के लिए करीब तेरह करोड़ रुपए का खर्च आ जाएगा। 660 सेंटरों का है ब्लूप्रिंट। एनटीए ने परीक्षा के लिए देश भर में बने कुल 660 एग्जाम सेंटरों के आधार पर यह ब्लूप्रिंट तैयार किया है। देश भर में बने 660 परीक्षा केंद्रों पर आठ लाख अट्ठावन छात्र छात्राएं परीक्षा देंगे। JEE मेन की परीक्षा के लिए एक लाख चौदह हजार निरीक्षकों की तैनाती की गई है। JEE मेंस परीक्षा के लिए पहले 570 परीक्षा केंद्र बनाए गए थे, लेकिन कोरोना को देखते हुए केंद्रों की संख्या बढ़ा दी गई है ताकि भीड़ ना हो। इसी तरह के पहले 30 छात्रों पर एक निरीक्षक की तैनाती होनी थी, लेकिन अब 15 छात्रों पर एक निरीक्षक को तैनात किया जाएगा। अब JEE की परीक्षा 12 पारियों में होगी, जबकि पहले इसे 8 पारियों में ही कराया जाना था। परीक्षा के लिए गाइडलाइन। एनटीए के मुताबिक कोरोना से जुड़ी सावधानियां बरतने के लिए परीक्षा करवाने का खर्च बढ़ा है। अब हर एक छात्र पर एक सौ पचास रुपये का अतिरिक्त खर्च आएगा। पहले एक छात्र पर खर्च का अनुमान चार सौ रुपये लगाया गया था, जो अब पाँच सौ पचास रुपये है। JEE परीक्षा के लिए देश भर में लगभग साढ़े आठ लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया है, जबकि नीट के लिए लगभग एक दशमलव चौदह छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। इसके अलावा परीक्षा कराने के लिए गाइडलाइन भी तैयार की गई है। इसे टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने एम्स और public health foundation of India के साथ मिलकर तैयार किया है। इसमें परीक्षा केंद्रों में छात्र के आने से परीक्षा और फिर बाहर जाने तक की दिशा निर्देश हैं। धन्यवाद। समाचार के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक ताज़ा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहें प्रखरगूँज न्यूज़ डेस्क के साथ।